नमस्कार, मैं हूं आपके साथ PRADEEP AZAD और CRIME SERIES में आपका स्वागत है। हनी ट्रैप की वारदातें यूं तो हिंदुस्तान में नई नहीं है, लेकिन जब इसके गुनाह की इबारतों को देखा जाता है, इसके किरदारों को खंगाला जाता है, तो कई बार चौंकाने वाले राज सामने आते हैं। अब Rajasthan के जोधपुर में हाल ही में जो कुछ हुआ वो घटना भी लगातार हैरान कर रही है कि आखिर किस तरह कुछ लोगों की गैंग ने Rajasthan के एक मंत्री को अपने शिकंजे में लेना चाहा, उन्हें ब्लैकमेल करने की साजिश तैयार की गई और इसके लिए जब एक लड़की को तैयार करने की कोशिश की गई तो उसे वो मंजूर नहीं हुआ और वो इस गिरोह के दबाव में कुछ इस कदर आ गई कि उसने एक होटल की छठी मंजिल से कूदकर जान देने की कोशिश तक कर डाली। दरअसल जब जोधपुर पुलिस के सामने ये पूरा मामला आया तो इस तरह के कई चौंकाने वाले राज सामने आए और सबसे बड़ी बात तो ये कि इस गिरोह के सरगना में जिस युवक को पकड़ा गया, यानी इस गिरोह का जो सरगना के रूप में जिसे पकड़ा गया, वो पहले से ही गुनाह के इस खेल का कुख्यात निकला। अब अक्षत और दीपाली को जोधपुर पुलिस ने गिरफ्तार किया हुआ है, लेकिन इनसे हुई पूछताछ में लगातार जो राज खुल रहे हैं वो वाकई हैरान तो करते हैं। अब हालांकि खबरें ये भी हैं कि गिरफ्त में आए दोनों शातिर अक्षत और दीपाली पुलिस पूछताछ में मदद नहीं कर रहे। अक्षत ने तो कल यानी बुधवार को सीने में दर्द होने की शिकायत कर हॉस्पिटल में दाखिल होने का ड्रामा भी किया। इसके चलते मामले की जांच आगे नहीं बढ़ सकी। जोधपुर के डीसीपी पूर्व भुवन भूषण यादव के मुताबिक मॉडल के कुछ वीडियो हो सकते हैं इन लोगों के पास। दोनों से पूछताछ के आधार पर इसे बरामद करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वहीं जोधपुर पुलिस अब इन तारों को खोलने की कोशिश में भी जुटी है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इनके जाल में अभी दूसरी और भी लड़कियां फंसी हों। और वहीं पूछताछ में यह भी पता लगा जाएगा कि जिस तरह इन बदमाशों ने मंत्री RAMLAL Jat को निशाने पर लिया था, क्या उसी तर्ज पर किसी दूसरे शख्स पर भी इनकी निगाहें हों। दरअसल मास्टरमाइंड अक्षत पत्रकार व लाइजनर बन प्रभावी लोगों से मिलता था और इसके बाद शिकार चुनकर हनी ट्रैप का षड्यंत्र रचता था। इसी तरह से उसने मंत्री से भी संपर्क साधा था, लेकिन यहां ये अपने नापाक मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाए। हालांकि जोधपुर पुलिस को अक्षत के पुराने क्राइम रिकॉर्ड को देखते हुए पूरा शक है कि उसने हनी ट्रैप गैंग में और भी लड़कियों को शामिल कर रखा होगा और इसमें लड़कियों को ब्लैकमेल कर उनका इस्तेमाल करने का शक ज्यादा है और पुलिस अब इस एंगल पर भी जांच कर रही है। अब देखिए, रसूख वाले लोगों को टारगेट करके मोटी रकम ऐंठने वाले गिरोह का मास्टरमाइंड अक्षत पूरी प्लानिंग के साथ काम करता है।
थाना अधिकारी दिलीप खदाव के मुताबिक कुछ साल पहले जेल की सलाखों के पीछे जा चुके अक्षत ने 20 से ज्यादा लड़कियों के हुस्न के जाल में 32 लोगों को फंसाया था। उनसे करीब 16 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम वसूली और इस डर्टी फिल्म से एसओजी ने पर्दा हटाया था और 21 आरोपियों को जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाया। लेकिन अब जोधपुर पुलिस भी पूरी शिद्दत से इसके पुराने रिकॉर्ड को मंगवाकर उसकी ब्लैकमेलिंग के नए नेक्सस को तोड़ने की कोशिश में जुटी है। दरअसल इसे साल 2016 और 19 में हनी ट्रैप मामले में गिरफ्तार किया गया था। दोनों ही बार जमानत पर रिहा होते ही इसने फिर अपना नेटवर्क खड़ा कर दिया। मास्टरमाइंड अक्षत बतौर रिपोर्टर होना सामने आया, जबकि साल 2019 में यह लाइजनर बनकर गिरोह का हिस्सा बना। खैर, अब जोधपुर पुलिस के पाले में है गेंद और यह देखना काफी अहम होगा कि अब वो अक्षत और इसके गिरोह के इस डर्टी फिल्म का किस तरह the end करती है, क्योंकि इस बार तो इस गैंग ने Rajasthan के मंत्री पर ही निशाना साध डाला था, लेकिन तीर फेल हो गया और अब इस मामले की चर्चा Rajasthan के तमाम मंत्रियों के बीच भी है। नमस्कार।